हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल पे। तो चलो देखते हैं, सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे आज मार्केट में क्या हुआ। मार्केट आज flat gap up type open हो गया। फर्स्ट पंद्रह मिनट में ही आ, ये फर्स्ट कैंडल ने ही नीचे आना स्टार्ट कर दिया और ये जो इसका प्रीवियस डे क्लोजिंग था, मार्केट ने एग्जैक्ट यहाँ पे सपोर्ट ले लिया। अगर आप लाइव ज्वाइन किए होगे तो आपको पता होगा, ये जो सपोर्ट था इस जोन पे मार्केट ने सपोर्ट ले लिया यहाँ पे इसके लो पे, और पूरा का पूरा दिन मार्केट ने इस रेंज में निकाल दिया। ये देखो, ये पूरा का पूरा रेंज bank nifty है ना, इस रेंज में पूरा का पूरा निकाल दिया। अब हम लोग इसमें एक प्लान क्या कर सकते हैं, सेम टू सेम अगर आप ध्यान से देखोगे तो मार्केट के लिए एक रेंज है, यहाँ से ये फॉल हुआ था, यहाँ पे इसने एक बेस बनाना स्टार्ट कर दिया, then ये ब्रेकआउट करने के लिए रेडी था, रेडी हो गया। अब यहाँ पे एक सस्टेन हो रहा है, अगेन इसने यहाँ पे एक ब्रेकआउट दे दिया, तो फिर एक फ्लैग एंड पोल टाइप का एक पैटर्न है यहाँ पे बन रहा है। जैसे ये फ्लैग एंड पोल को ब्रेक करके निकल जाएगा, हम लोग इसमें बाइंग की तरफ देखेंगे। अब ये यहाँ पे आपको दो लेवल्स दिख रहे हैं, एक तो फोर्टी थाउजेंड के ऊपर फाइव मिनट्स या फिर फिफ्टीन मिनट्स के कैंडल जैसे मार्केट क्लोज करता है, देन हम लोग उसी स्विंग के नीचे का एसएल लगा के बाइंग की तरफ देखेंगे। अगर कल मार्केट बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया समवेयर यहाँ पे, अगेन जैसे ये चल रहा है, फिर से हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे आने के बाद ये प्रीवियस डे क्लोजिंग अप क्या है, आज की क्लोजिंग कितना है, आज की क्लोजिंग है thirty nine thousand five sixty, तो आप फोर्टी थाउजेंड वगैरह पकड़ सकते हो। अगेन क्या मार्केट इस जोन पे आता है, यहाँ पे क्या ये सपोर्ट लेता है, हम लोग वेट करेंगे। देन एक सपोर्ट का बाइंग की तरफ हम लोग अगेन प्लान करेंगे। ये हो गया हमारा बाइंग नंबर वन। अगर फ्लैट ओपन हो गया देन हम लोग इमीडिएट अगर इसने फोर्टी थाउजेंड एट्टी थ्री या फिर फोर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड वगैरह ये जो लेवल निकाल दी, तब हम लोग इसमें सी की तरफ देखेंगे। टारगेट जो रहेंगे हमारे दोनों में ही, हमारा फर्स्ट टारगेट जो रहेगा वो रहेगा फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड। ये टारगेट्स के लिए हम लोग ट्रेड करेंगे, है ना। अगर मार्केट कल बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया, स्टील थर्टी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड ये जो जोन है, ये जो स्विंग है प्रीवियस, इस स्विंग के नीचे अगर इसने ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया तभी हम लोग पीई के तरफ देखेंगे। हमारे तो जो टारगेट्स रहेगा वो फर्स्ट टारगेट रहेगा thirty nine thousand four hundred and then हम लोग थर्टी नाइन थाउजेंड का प्लान करेंगे। बट मैं यही है कि अगर मार्केट ने कल यहाँ पे ब्रेकडाउन फेलियर कर दिया, क्योंकि बायर्स इसको कहीं ना कहीं ट्राई करे कि मार्केट को जल्दी जितना फास्ट हो सके उतना हम लोग निकल जाए, है ना। अगर बायर्स यहाँ पे ट्रैप हो गए और फोर्टी थाउजेंड लेवल पे यहाँ पे कहीं से भी अगर ब्रेकआउट फेलियर हो गया तो ये शार्पली नीचे आ जाएगा, फिर ये मार्केट चांस ही नहीं देगा हमें, क्योंकि मार्केट लास्ट दो दिन से ट्राई कर रहा है कि जितना हो सके उतना इस इस जोन के ऊपर क्लोजिंग कर दे। यहाँ पे इसने क्लोजिंग कर दी, आज पूरा दिन इन्होंने यहाँ पे ट्राई कर दिया। कल अगर इसने यहाँ पे ब्रेकआउट नहीं दिया, ज़्यादा टाइम यहाँ पे स्पेंड कर दिया और ब्रेकआउट फेलियर हो गया, देन हम लोग आने वाले टाइम में अगेन thirty nine thousand five hundred four hundred तक के लेवल्स हम लोग देख सकते हैं। अगर आप वन डे टाइम फ्रेम में आओगे।
तो ये देख लो, वन डे टाइम फ्रेम ये देखो, ये इसी तरह ये बायर्स इसको फास्टली इसको लेके जा रहे हैं। यहाँ पे एक हॉल्ट कैंडल बनाया हुआ है, जैसे ही इस कैंडल का ब्रेकआउट कर देगा हम लोग यहाँ पे बाइंग की तरफ प्लान करेंगे। अब हम लोग आते हैं निफ्टी में। निफ्टी में अगर मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम ओपन करता हूँ तो अब मुझे क्या लेवल्स दिख रहे हैं, सेम टू सेम ये जो हमारी प्रीवियस लेवल्स थी, मार्केट पूरा का पूरा दिन मार्केट ने इसी लेवल पे निकाल दिया। अब मैं ये पूरे के पूरे लेवल निकाल देता हूँ। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो इसका रेजिस्टेंस था, अब ये निफ्टी का कहीं ना कहीं सपोर्ट का वर्क काम कर रहा है। ये देखो, ये जो पूरा का पूरा जोन है ये अब निफ्टी का एज अ सपोर्ट काम कर रहा है। तो निफ्टी जो है वो हम लोग 17,120 इसके नीचे ही कैंडल क्लोज होने के बाद हम लोग पी के तरफ देखेंगे। एक फाइव मिनट्स की कैंडल क्लोज हो गई तो, नहीं तो हम लोग निफ्टी में इस रेंज में जब तक ये ऊपर रहेगा तब तक हम लोग सी में ही देखेंगे। और कल अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया समवेयर one eighty one one eighty one ninety five इस रेंज में अगर कहीं पे भी मार्केट गैप अप ओपन हो गया, स्टिल हम लोग वेट करेंगे। हमारे पास एक लेवल है वो है 17,200। ये लेवल पे मार्केट कैसे रिएक्ट करना है वो इंटरेस्टिंग रहेगा। अगर यहाँ पे कहीं तो भी गैप अप ओपन हो गया, अगेन आ सक आ सकता है इस लेवल पे, यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद हम लोग बाइंग नंबर वन होगा। और अगर यहाँ पे मार्केट ने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया, इसके ऊपर फाइव मिनट्स की कैंडल क्लोज हो गई, देन हम लोग यहाँ पे एक पुल बैक के साथ बाइंग देखेंगे। तो बहुत बड़े गैप अप के साथ अपने पास दो लेवल है। फ्लैट ओपन होने के बाद भी स्टिल मैं आपको सजेस्ट करूंगा निफ्टी को इस जोन को निकालने दो, 200 जोन जो है इस जोन के निकालने के बाद ही बाइंग की तरफ देखना। और सेलिंग की तरफ जैसे है कि 120, 110 ये जो प्रीवियस स्विंग था इस स्विंग के नीचे हम लोग सेलिंग की तरफ देखेंगे और हमारे जो टारगेट्स रहेंगे वो रहेंगे 17,075 और 17,030, ये दो टारगेट्स के लिए हम लोग पी की तरफ देखेंगे। बट स्टिल मैं वेट करूंगा और एक दिन, क्योंकि मार्केट एक से दो दिन में पक्का ये लेवल आपको बता देगा कि ये किस तरफ निकलने वाला है। bank nifty निफ्टी तो कल एक्सपायरी भी है, तो कल एक्सपायरी भी एक ट्रेंडिंग हम लोग देख सकते हैं। तो अभी हमें क्या देखना है, हमें देखना है कि मार्केट इस जोन को कितना फास्ट निकालता है, क्योंकि बायर्स को जितना फास्ट होगा उतना इस मार्केट को निकाल के ऊपर लेके जाना पड़ेगा, है ना। तो आई होप आपको ये लेवल्स समझ में आ रहे होंगे। उसके बाद अभी हम लोग आज बात कर रहे थे कि क्या प्रॉब्लम क्या हो रहा है, है ना। जैसे मैं बोला था कि मार्केट एनालिसिस के साथ एक फ्री लर्निंग का भी हम लोग ये सीरीज स्टार्ट करें। देखो अभी प्रॉब्लम क्या हो रहा है, यहाँ पे आप लोगों का कंट्रोल नहीं हो रहा है। जैसे आज आज क्या हुआ, आज आपको दिख रहा है लिटरली आप मार्केट आज दिख रहा था। अगर मैं फाइव मिनट्स में आऊंगा तो ये इतने खतरनाक इसने ब्रेकआउट फेलियर किए थे, बट स्टिल लोग इस ट्रेड में जा रहे हैं, है ना। मेरी बात ध्यान से सुनना, मार्केट आज भी है, मार्केट कल भी रहेगा, मार्केट मंडे भी रहेगा। आपको देखना है कि क्या आपके पास ये पैसे रहेंगे कि नहीं। मैं लाइव में भी बोलता हूं, पैसे रहेंगे तभी पैसे बनेंगे, नहीं तो नहीं। आपको बस एनालिसिस करना पड़ेगा और डमी अमाउंट के साथ ही ट्रेड करना पड़ेगा। तो इट्स बेटर कि चीज़ों को समझो, चीज़ों को देखो, उसके बाद ही ट्रेड करना। आपकी सबसे पहली प्रायोरिटी हमेशा रहनी चाहिए कि लॉस को कितना मिनिमाइज कर सके। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम लोग टारगेट्स देखते हैं कि कितना भागेगा। सर टारगेट को मार्केट को डिसाइड करने दो। ये ये जो स्टेटमेंट है नोट डाउन करके रख देना। टारगेट्स हमेशा मार्केट को देने दो, स्टॉप लॉस आपको कितना देना है ना वो पहले डिसाइड करो। तो प्रॉब्लम ये है कि अननेसेसरी दिन में 10 ट्रेड 50 ट्रेड हमें ले लेने हैं इस रेंज बाउंड मार्केट में, जहां पे आपको दिख रहा है कि मार्केट आज रेंज बाउंड है, मैं छोड़ देता हूं, कल हो सकता है ये ब्रेकआउट कर देगा या फिर ये ब्रेकआउट फेलियर के बाद शार्पली नीचे आ जाएगा। ये रेंज से निकलने वाला है ना, ऐसा नहीं कि मार्केट जिंदगी भर इस रेंज में रहेगा। यही तो पेशेंस है सर। रैली में हर कोई छोटा बच्चा पैसा कमाता है। जब मार्केट रैली करता है तो आपको क्या है, बस बाय करना है, जहां पे लोगे वहां पे मार्केट शूट हो जाएगा, है ना सर। स्किल रैली में पैसा कमाना नहीं है, स्किल है कि साइडवेज मार्केट में आपको कैसे आप अपने पैसे को बचा सकते हो। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। मेरी बात ध्यान से सुनना, कैपिटल को बचा के रखो, टारगेट्स टारगेट्स नहीं सर, टारगेट्स को मार्केट के ऊपर रहने दो। हो सकता है मार्केट 2000 पॉइंट की रैली करेगा, करो ना ट्रेलिंग एसएल के साथ। लॉस कितना देना है ना वो आप दिन में फिक्स कर देना कि मैं इतना इतना लॉस ले लूंगा, है ना। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छे लग रहे होंगे। वीडियो को अच्छे लग रहे होंगे तो लाइक कर देना और कमेंट में आपकी एक प्यारी सी कमेंट भी बता देना। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.